बकअप बकअप करेंगे, ये कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं ना, इसका कोई मतलब। लेकिन आपको आना चाहिए कि हमारा परफॉर्म क्या है, और आपको लगना चाहिए कि हमारे साथ न्याय हुआ कि नहीं, जस्टिस हुआ कि नहीं, ये भी लगना चाहिए। लेकिन उसको व्यक्त करने, ज़बरदस्ती व्यक्त नहीं करना चाहिए कि यार मेरे साथ बेईमानी हुई या ऐसा हुआ वैसा। आपको करना आना चाहिए। हम लोग कर लेते थे, हम लोग बोल देते थे कि हमारा फर्स्ट से सेकंड नहीं कर सकते, तो ये हम लोग इतनी मेहनत करते थे सब बच्चे उस समय पे।
वो जो आपकी कॉलेज लाइफ से आपका यूथ फेस्टिवल के लिए जो एक एक्साइटमेंट और जो क्रेजीनेस आपके अंदर है, तो वो हम सब के अंदर भी है, क्योंकि वो हम आपको देखते हैं तो वो एक जो पागलपन है यूथ फेस्टिवल में परफॉर्म करने का और अच्छा प्रेजेंट करने का, चाहे वो म्यूज़िक वाले हों या theatre वाले हों या डांस हो, डांस भी हम परफॉर्म करते हैं, तो वो एक जो अलग तरीके का एक्साइटमेंट होता है और वो कॉन्फिडेंस स्टेज पर आकर दिखता है।
हम्म, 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 हम्म,
तो स्किट में मैंने हमेशा देखा है।
हम्म। नहीं, सभी में होना चाहिए।
डांस, डांस में क्योंकि मैं इसलिए नहीं कहूँगी क्योंकि मैंने खुद परफॉर्म किया, पर बहुत कॉन्फिडेंटली परफॉर्म करते थे, नो डाउट।
अभी देखो क्या हुआ है कि आपको बता दें कि पहले के समय में और आप आज के समय में अंतर है। अब हर जगह से जो डांस आते हैं, फोक डांस खासतौर ग्रुप फोक डांस, बहुत कंपटीशन हो गया है।
जी।
और एक बात और भी, कंपटीशन क्या हो गया है कि इतना ग्रुप डांस है, एक्चुअल फोक डांस तो बचे नहीं वो, या ट्राइब ट्राइबल डांस नहीं बचे, वो फोक डांस के नाम पे या ट्राइबल डांस के नाम से ग्रुप डांस होते हैं।
जी। जी।
लेकिन एक प्रॉब्लम आती है कि तुलनात्मक जब अध्ययन होता है इन डांस का, तो प्रॉब्लम ये कि दस प्रकार के कथक हो रहे हैं या दस प्रकार का एक ही फोक डांस हो रहा है कहीं का, तो तो उसमें तुलना करके आप फर्स्ट सेकंड दे सकते हैं। अब भांगड़ा की, पंजाब का भांगड़ा और हमारे यहाँ की बधाई, इसमें आप फर्स्ट सेकंड करोगे तो ये उनके साथ भी अन्याय है और हमारे साथ भी। या फिर हम गुजरात का गरबा या भावनगर का जो गरबा वो लोग करते हैं, दांडिया जो भी करते हैं, तो वो एक हमें अब पहले उतनी समझ नहीं थी, लेकिन अब लगता है कि अन्याय है, मतलब इनजस्टिस, इसलिए क्योंकि दस प्रकार के भांगड़े में कौन किसने भांगड़ा अच्छा किया है तो आप कह सकते हो, लेकिन भावनगर के दांडिया से इनने भांगड़ा अच्छा किया, अरे वो अपनी जगह अच्छा है, वो ये अपनी जगह है, ये हमारा बधाई सॉफ्ट है, वो थोड़ा सा हार्ड है, उधर का थोड़ा बड़े कहना चाहिए बड़ा एक्शन है, बड़ा म्यूजिक है, तो थोड़ा हर जगह का अपना कल्चर है।
हम्म।
तो ये थोड़ा सा एक उधर पे देखने में लगता है। इससे सिंगिंग में कि अब दस टीम गा रही हैं तो किसका ग्रुप सॉन्ग, उसमें हो सकता है कि हाँ इनने बहुत अच्छा डिजाइन किया, इनने बहुत अच्छे शब्द लिए, इनकी लय ताल बहुत अच्छी थी, इनके स्वर चयन का कॉम्बिनेशन हारमोनी बहुत अच्छी थी, ये हो सकता है, है ना। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि वो वो डांस इस डांस से अच्छा है या उन, तो ऐसे ही नाटक में होता है कि रियली मतलब कहानी अलग अलग होती है, लेकिन कई बार बड़ा निर्णय करना, क्योंकि उस कहानी का डिमांड जो है उस कहानी की डिमांड अलग है, actor सारा सब कुछ मिला के लगता है कि हाँ, लेकिन आजकल कुछ ज़्यादा ही अलग टाइप का हो रहा है, उस पर हर जगह बातचीत करने का कोई मतलब भी नहीं।
जी।
और जो एक्साइटमेंट की आपने बात कही वो होना चाहिए, क्यों नहीं हो, यूथ फेस्टिवल है यार, यूथ फेस्टिवल का मतलब ही है जोश, युवा, और जब मंच पर जाएं तो वो दिखना चाहिए, जहाँ चले वहाँ देखना। एंजॉय तो है फेस्टिवल, एंजॉय एक दूसरे से मिलना, बात करना, देश के दूसरे कल्चर को जानना, एक दूसरे के कल्चर को जानना, बातचीत करना, वो तो है, लेकिन वो मरे मन से नहीं हो सकता है। युवाओं का मन तो एकदम कहते हैं ना कि बांध बांध रवानी को बांध, बांध बांध पानी को बांध, और किसकी मजाल है जो जवानी को बांध सके।
क्या बात है।
तो ये तो यूथ फेस्टिवल है यार। हम लोग आज यूथ फेस्टिवल के दम पे इतनी एनर्जी है, अभी भी हम लोग काम करते हैं यूथ फेस्टिवल कहीं ऐसे। मैं आपको एक उदाहरण दूं, हमारे एक दोस्त है कि वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नौकरी करते हैं। जब उनका इधर यूनिवर्सिटी से स्टेट बैंक से रिटायरमेंट हुआ, मतलब ट्रांसफर हुआ, उन्होंने बी आर एस ले लिया।
जी।
बोले हम और किसी ब्रांच में नहीं करेंगे, यहाँ यूथ के बीच में रह के हम अभी तक यूथ थे यार। बोले और जगह हम करेंगे, वही हमारे दुकानदार आएंगे, ये आएंगे, ठेकेदार आएंगे, मज़ा ही नहीं आता। यहाँ बच्चे आते थे, लेन देन पैसे ऐसे मज़ा आता था, बाहर घूमने जा। तो उन्होंने बी आर एस ले लिया, वो पूरे टाइम इसी ब्रांच में रहे, जैसे ही उनका ट्रांसफर हुआ उन्होंने बी आर एस ले लिया। तो बोले हमने ऐसा क्यों? तो बोले यार किधर का मज़ा ला। तो एक जगह का फ़र्क पड़ता है, कल्चर का फ़र्क पड़ता है। तो यूथ फेस्टिवल कोई युवाओं के लिए तो होना चाहिए। तो वो एक्साइटमेंट नहीं है आप में कुछ, तो घूमने थोड़ा ना जा रहे हो आप, एंजॉय करने, एंजॉय के साथ आप अकेला एंजॉय करने थोड़ा ना जा रहे हो, आपके सामने कोई एक लक्ष्य भी है, है ना, आपकी यूनिवर्सिटी की इज्जत की सवाल का भी सवाल है, है ना, आपके परफॉर्मेंस का भी सवाल है, आप एक आर्टिस्ट हैं।
रिप्रेजेंट। हम्म।
आपकी आजकल तो यूथ फेस्टिवल बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इसलिए भी हो गई कि आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अलावा आपके जीवन के जो भी उसमें कलर्स हैं उसके अलावा इतना सोशल मीडिया पे कि यदि आपको एक मौका मिलता है, वो एक वर्कशॉप है, वो आपको सीखने का अवसर मिलता है, आपको 20 प्रकार के गायक देखने को मिलते हैं, 20 प्रकार के संगतकार मिलते हैं, 20 प्रकार के नाटक Director मिलते हैं, 20 प्रकार की स्टोरी और डायरेक्ट आपको नाटक देखने को मिलते हैं। आप ये सब सीख, आप हम लोग किससे सीखे हैं? स्टार्टिंग हम लोग यूथ फेस्टिवल से, हम लोग यूथ फेस्टिवल में ज़्यादा माइम क्या होती मालूम ही नहीं था, कुछ भी करते थे, धीरे धीरे माइम समझा।
जी।
मैंने माइम पे ही पहले काम किया, अपना माइम पे मेरा काम, मैंने माइम पे रिसर्च पेपर लिखे, माइम पे किताब लिखी है। तो माइम को समझा, कह रहे माइम इतना बड़ा आर्टिस्ट आर्ट है मतलब। और फिर स्किट क्या होती समझा, फिर हमने नहीं स्किट ये लोग करते, स्किट है ही नहीं है, स्किट हम करेंगे क्या होती है। तो ये वहीं से सीखने मिला, क्योंकि जब वहाँ देख के, अब आप बहुत अच्छा देशभक्ति गाना गा रहे हैं तो वहाँ 20 प्रकार सुन के ही तो आपके दिमाग में आती है कि यार नहीं इससे अच्छा अपन गा सकते हैं सब। तो एक वर्कशॉप है यूथ फेस्टिवल, और आपको हर प्रकार के फील्ड में, चाहे वो लिटरेरी हो, म्यूजिक हो, theatre हो, डांस हो, कोई भी इवेंट में आप वहाँ पे फाइन आर्ट्स हो, आप बहुत सीख सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते
जी। इतने अ, साल हो गए आपको यहाँ पर अ, अ, कार्यरत अ, और जॉब करते हुए, तो कितने सारे बच्चे आपके सामने निकले, मतलब तो आपको क्या लगता है कि पहले के जो अ, स्टूडेंट्स होते थे और अब जो नए बैचेस आ रहे हैं या नए बच्चे आ रहे हैं, तो उनमें क्या अंतर है या क्या सुधार की ज़रूरत है?
देखो अंतर और या सुधार की बात जहाँ तक है, आज के स्टूडेंट पहले के स्टूडेंट, मैं भी स्टूडेंट रहा हूँ, आज के स्टूडेंट pressure बहुत है, पॉलिटिकल pressure, आप कहूँ कि पॉलिटिकल pressure दिखता नहीं, हिडन होता है, हम theatre वाले हैं, उसको अनफोल्ड करो तो पता नहीं किस पॉलिटिक्स का किस बच्चे पे क्या अंतर पड़ रहा है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें वहीं चल रही हैं।
जी।
सोशल pressure उसका, इकोनॉमी वाला pressure उसको है, फैमिली का pressure है, जॉब का pressure है, इतने कितने pressure हैं, आप क्या समझ रहे हैं? इतने pressure से बच्चा जब आएगा तो उसकी पर्सनालिटी में आपको अंतर मिलेगा। तो पहले के जो बच्चे थे उन पर इतने pressure नहीं हुआ करते थे, मतलब उनके पास आप ऑफर थे जॉब के, मतलब कि हम ये नहीं तो ये कर लेंगे, ये कर नहीं तो ये कर लेंगे। आज तो वो कुछ भी करना चाह रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा मान लो, तो ये pressure है। अब कहो कि नहीं अवसर है, अवसर है, ये नहीं बोल रहे हैं, बहुत अवसर, उससे ज़्यादा अवसर हैं, लेकिन जो आपका सुधार की बात आप कहती हैं तो सुधार के लिए अब उसके पास उसकी आ, बहुत इसकी बड़ी लंबी कहानी है, लेकिन कुल मिला के इसको शॉर्ट में ऐसे कहेंगे कि पहले इतने pressure किसी पर नहीं, ना हमारे जॉब देने वालों के ऊपर pressure थे इतने, ना जॉब लेने वालों के ऊपर pressure थे। अब सब तरफ pressure है और परिस्थितियाँ बदल चुकी हैं। आज के समय का जो दौर है वो बहुत मशीनी वाला दौर है, उसमें आपको दौड़ना है। 99.9% पे हर व्यक्ति काम कर रहा है, सब क्वालिफाई हैं, सारे लोग इतने हाई क्वालिफाई हैं, हैं और उसमें कंपटीशन है। मतलब आप अच्छे का कंपटीशन नहीं है आज के समय में, बहुत अच्छे का कंपटीशन है। मतलब सिर्फ अच्छे का काम, आप बहुत अच्छे हैं पर उसमें भी बहुत अच्छे में भी कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। आप एक दिन पीछे होते हैं, आप लाखों लोगों से पीछे हो जाते हैं। एक दिन आप कहीं रुक जाते हैं, आप लाखों लोगों से पीछे रुक जाते हैं। तो आज का दौर ठीक है, ये सब इसके बाद भी आपको तमाम अवसर है, सब कुछ है, मैं नहीं बोल रहा हूँ आदमी काम करे कहीं ना कहीं उसको अवसर मिलता है। तो जो स्टूडेंट की आपने उसको pressure बहुत है, वो पढ़ इसलिए नहीं पढ़ रहा कि उसको अपना व्यक्तित्व विकास करना है, अपने कल्चर को जानना है, आ, वो कुछ भी कर लेगा पढ़ने लिखने के बाद। अब उसको सिर्फ जॉब जॉब और उसके अलावा कुछ नहीं। अब वो म्यूजिक इसलिए नहीं कर रहा कि वो एक समाज में बहुत कलाकार के रूप में, ठीक है, हर आदमी तो बहुत बड़ा महान कलाकार नहीं हो जाएगा ना, सौ में एक होंगे, दो होंगे, बाकी लोग क्या करेंगे। तो वो कहीं ना कहीं आज पढ़ाई लिखाई जो भी education जो है वो कहीं कुल मिला के उसके पेशे से जुड़ा हुआ, कहीं हमको कुछ मिल जाए, हमारी जीविका चले, तो ये बहुत बड़ा pressure है।
अ, जैसे कि अ, बहुत सारे लोग हैं जो जिन्हें अ, theatre पसंद होता है, कई बार बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं होती लेकिन वो जाना चाहते हैं। लेकिन एक अ, theatre को लेकर अ, फ़िल्म्स की अगर बात करें तो वो एक अलग अ, बात हो जाएगी क्योंकि उसमें सर्वाइवल के लिए कुछ ना कुछ अ, आपको रेम्यूनरेशन मिल जाता है जब आप परफॉर्म करते हैं जाके। लेकिन अगर theatre की बात करें तो लोगों ने इस तरीके की एक धारणा बना ली है कि अगर आप theatre करेंगे तो आपको जो सर्वाइवल है वो बहुत मुश्किल होगा क्योंकि बहुत ही अ, मुश्किल से आप अगर परफॉर्म करते हैं तो आपको की जीवनी के लिए आपको कुछ मिल पाता है।
हम्म।
तो
हम्म, नहीं देखो इसमें दो चीज़ें, ये जो आपने बोला बिल्कुल अपनी जगह सही है, लेकिन आप बिल्कुल परफेक्ट आर्टिस्ट हैं किसी भी फील्ड में, theatre के मेकअप में, म्यूजिक में, सेट डिजाइन में, कॉस्ट्यूम डिजाइन में, या किसी भी उसके जो भी टेक्निकल लाइट डिजाइन में, किसी भी फील्ड में उसके टेक्निकल या एज एन actor आप कहीं भी परफेक्ट हैं, तो इसमें कोई शक नहीं। आज के समय जितने अवसर हैं उतने पहले भी नहीं थे। आप अच्छा मेकअप मैन बन जाइए, चलिए आप कुछ ना करें, आप किसी फिल्मी दुनिया की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, उधर मत जाए, आप अच्छा आप अच्छे मेकअप मैन बन जाएं तो आपको 10 15 20 लाख रुपए महीने भी मिल सकते हैं। आप सागर शहर में बताइए कि कम से कम साल में 200 250 शादियां तो होती होंगी, कौन दूल्हा दुल्हन का मेकअप करता बताइए, कोई दो नाम बता दीजिए।
जी।
चलिए आप बनाइए अपना, अपनी टीम बनाइए। और आज के समय में इवेंट मैनेजमेंट कितना बड़ा बिजनेस है, आप टीम बनाइए अपनी, आप कॉस्ट्यूम डिजाइन करिए, आप बोलिए दुल्हन को कि आप विदाई में पहनेंगी, ये वाला इसमें पहनेंगी, इसमें आपके पास आ, आपके पास होना चाहिए, सिर्फ बात बात नहीं। आप अपनी टीम बनाइए, हम हम आपका पूरा आपके ये वीडियो शूटिंग इस ढंग से करेंगे, हम आपका ये करेंगे, सब चल रहा है आजकल। ये पूरा आप बनाएं और आपके पास यदि है तो बहुत बड़ा बहुत बड़ा बिजनेस आप कर सकते हैं, बहुत पैसा कमा सकते हैं। सागर में ही आप साल में कम से कम 15-20 लाख रुपए सिंपल मेकअप मैन अच्छे से बन जाइए तो आप 20-25 लाख रुपए महीने कमा, मतलब साल के महीने के कमा सकते हैं। तो ये थोड़ा सा दो बातें हैं कि हम theatre को दो रूप में लेते हैं कि मैंने खूब acting और आपको परफेक्शन चाहिए, परफेक्ट चाहिए बिल्कुल, पर आपको अपने ऊपर बिलीव होना, ट्रस्ट कि मैंने वाकई कुछ किया है। मेकअप के नाम पे दो चार लोगों को पोत पात दिया नहीं, रियली आपकी नज़र में वो होना चाहिए। जैसे मुझे एक सेंस, मैं अपने इस पर मुझे बहुत कहना चाहिए, अच्छा लगता है, घमंड नहीं गर्व है, मैं किसी को देख के तुरंत उसकी कास्टिंग कर सकता हूँ, ये मेरे ये ये हुनर है। मैं मेकअप नहीं कर पाऊँ या कुछ नहीं, लेकिन ये मैं कास्टिंग तुरंत कर ले सकता हूँ कि इसको यार ये कहाँ जमेगा, ये इसको कहाँ लेना चाहिए, ये किस कैरेक्टर में मिले। तो ये कुछ होना आप में यदि आए तो मैंने की भी एक दो फिल्म की, वो उसको बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड भी मिला है। बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड कोई छोटा मोटा अवार्ड नहीं होता। सदाशिव अमरापुरकर, रघुवीर यादव और रा, ये राजेश्वरी और पता नहीं बड़े आर्ट, सीमा विश्वास ऐसे आर्टिस्ट थे। वो श्याम बेनेगल जिस फिल्म, उन्होंने मुझे एक कास्टिंग बोला कि आपको कास्टिंग करनी है कुछ लोकल में। अब सर हमने नहीं, आप कर लोगे हमारे, तो उन्होंने हमसे कराई और उस पर हमें खराब कुछ दस पंद्रह बीस लोगों जिनको मैंने चुना उनने लिया उसमें, तो मुझे अच्छा लगा। और वो रहता है एक, आप करते हो क्योंकि आपके दिमाग में चलता है, तो एक सेंस होता है।
सेंस।
तो परफेक्शन यदि किसी चीज़ में आप में है, हमारे यहाँ के लोग कितने बाहर जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन ठीक है अवसर की बात है, मिला नहीं मिला जो भी है, यदि परफेक्शन है तो आप कहीं भी कुछ कहते हैं। theatre को सिर्फ theatre acting नहीं है, आप actor के रूप में मत लो कि हम जाएंगे, हम छा जाएंगे, फिल्मों में काम करेंगे, वो एक अवसर है, आपका एक अलग बात है। लेकिन उसके अलावा भी उसमें बहुत से जुड़े साइड में जो टेक्निकल चीज़ें आप करना चाहो तो आप कर सकते हैं। और रंगमंच देखो सीधी बात है, उसकी तुलना फिल्म से नहीं की जा सकती। रंगमंच जो है एक नशा है, एक शौक है, उसकी मौलिकता यही है, उसको आपको ऐसे ही अभाव में जीना पड़ेगा, अभाव में ही करना पड़ेगा। आप चाहें कि हमने एक नाटक कर लिया और घर में एकदम आप दूसरे महीने एसी लगवा लें, कूलर खरीद लें, फ्रिज रख लें, ये सब नहीं होगा उसमें। वो तो theatre उतना ही है। theatre के और जो ऑप्शन उसमें आप अपना यदि आप पैसे से जोड़ रहे हैं तो उसमें आप कर सकते हैं।
पर theatre से मन की संतुष्टि जो है <laughs> वो
वो तो देखो मौलिकता उसके, उसका मूल आप कितना भी कुछ कर ले, शांति और मन जो है, देखो वो तो आर्ट फॉर्म ही ऐसा है, है ना।
कर लें। जी।
दुनिया में यदि कोई सबसे सशक्त आर्ट फॉर्म मुझे लगता है तो वो theatre है। ये कविता, कहानी, लिटरेचर सब बाद में आया, पहले theatre ही आया।
जी।
और उसमें सारी कलाएं जाके, चाहे वो संगीत हो चाहे पेंटिंग हो, सब जाके एक समुद्र का रूप बन जाती है जिसको theatre कहते हैं, है ना।
जी।
theatre अकेला कुछ नहीं है, समन्वित रूप है एक, है ना। जैसे वो सिंथेसाइजर होता है ना, उसमें सारे वाद्य होते हैं, है ना, जो आपको बटन दबाओ, तो ऐसे ही सारी कलाएं उसमें मिलके theatre बनता है। अलग से theatre कुछ नहीं है, सारी चीज़ें उसमें इनबिल्ट है। जितनी दुनिया की तमाम कलाएं, तमाम प्रकार के आर्ट, तमाम प्रकार के दुख दर्द, सब उसमें समाहित है।
अ, कुछ सालों पहले एक बहुत लंबा गैप आपकी acting लाइफ में कहना चाहिए, क्योंकि उसके बीच में आपने जो है डायरेक्शन किया जॉब में आने के बाद, तो गिद्ध आपने परफॉर्म किया, तो एज एन actor आपके क्या-क्या चैलेंजेस आए? क्योंकि एक लंबा गैप आने के बाद बहुत सारी चीज़ें और जो कॉन्फिडेंस होता है या, अ, थोड़ा सा मुझे लगता है डाउन होता है, कहीं ना कहीं हिलता है, तो क्या ऐसी चीज़ें थी जो आपको, अ, बैरियर बनी आपके, अ, प्रोसेस में उस कैरेक्टर को तैयार करने के लिए?
एक वही theatre तो रेगुलर कंटिन्यू कर ही रहे थे, बच्चों से करा रहे थे, लेकिन खुद एक्ट करना, acting करना, तो आपने ही बोला कि पंद्रह सोलह साल बाद आप स्टेज पर आए acting करने के लिए, तो वही बड़ा पीरियड होता है।
जी। जी।
भले ही आप कितने ही समझ रखें, कितने कितने के साथ काम कर लें, लेकिन अब आपका काम बदल गया, अब आपको acting करना है, और वो भी ऐसे नहीं बताने के लिए कि हम बच्चे को बता रहे हैं, आपको खुद परफॉर्म करना है।
जी।
तो सोलह साल बाद मतलब करना, सीधा सीधा हमने अभी बोला था, चाहे आप सोलह साल बात करें चाहे कंटिन्यूस में, जब भी आप मंच पर आएंगे आपको पूरा प्रिपेयर होके ही आना होगा, क्योंकि ये theatre है, ये फिल्म शॉट नहीं है कि एक बार ओके हो गया तो हमेशा वही देखने को मिलेगा। सो ये कि एक कॉन्फिडेंस की जो कमी आ रहती वो स्वाभाविक सब में आती है, कोई ऐसा कोई दुनिया में actor नहीं होगा, क्योंकि सोलह साल बाद acting करना, लेकिन उतना ही आनंद आता है कि आप नए सिरे से जब वही प्रक्रिया से गुजरते हैं। सो उस गिद्ध में जब मैंने पापा का रोल किया तो रियली मुझे उस दिन फिर लगा कि जैसे मैं जीवित हो गया हूँ, अभी तक मैं मरा था। क्योंकि actor जब जी लेता है तो देखो हर आदमी एक एक म्यूजिक म्यूजिशियन है, उसका म्यूजिक जब निकलता है लोग पसंद करते हैं, उसको भी लगता है, तो एक actor को भी जब उसकी अच्छी acting होती है तो उसको भी। तो मैंने सोलह साल बाद एक एज एन actor वर्क किया जब स्टेज पर, और जसराज जो यशराज जाधव जी ने उसको डायरेक्ट किया था, बहुत बड़े Director हैं वो।
यशराज जी, जी।
मुझे तो मज़ा आया और बहुत मुझे, लेकिन जो आप पूछना चाह रही हैं कि आपको कैसा लगा, कैसे क्या किया, तो प्रोसेस तो वही हमने बोला ए बी सी डी की थी।
जी।
मैं सोलह दिन पंद्रह दिन जो है पंद्रह सोलह दिन घर नहीं गया, उसी साइड पे सोता था, वहीं रहता था, वहीं खाना बनाता था, वहीं खाता था, वो हमारे सब कैरेक्टर में था।
जी।
पंद्रह से सोलह दिन में घर नहीं गया। यही स्टेडियम जो हमारा आइट्रियम है, जो पुराना आइट्रियम जहाँ पर अभी बिल्डिंग बन गई है, इसी में रहता था मैं। और मैंने जब उसको रहते रहते पूरा अपना पूरा उस पूरी एक एक चीज़ से आत्मसात कर ली थी, उसमें स्टेज के एक एक सामान से, हमारी जो प्रॉपर्टी हैंड प्रॉपर्टी उससे, लाइट से, म्यूजिक से, तो वो theatre में ही तो मज़ा है कि कैरेक्टर को जीने का जो मज़ा है, तो वो हमें बड़ा अच्छा अनुभव रहा। और
अ, कहते हैं कि अ, क्योंकि theatre is a team work एक हिसाब से, तो हमारे जो आजकल के बच्चे हैं वो भी एज अ टीम काम करते हैं, पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमियां रह जाती हैं। तो जब आप गिद्ध कर रहे थे तो आपकी क्या आप लोगों के साथ में ट्यूनिंग थी, या कैसे आप लोग एक दूसरे को हेल्प आउट करते थे सीन्स को लेकर या सपोर्ट करते थे?
देखो हाँ, ये टीम वर्क जो आपने बोला वो तो कंपलसरी सबके लिए है, विदाउट टीम वर्क कुछ होता ही नहीं है, तो वो तो फिक्स है, definitely team without team work होता ही नहीं।
जी।
हमारे उसमें जो हम लोग कुछ आर्टिस्ट थे, एक तो भास्कर करके लड़का था दिल्ली का, एक वो साउथ से कोई अभी बड़ी N S D N actress था, साउथ की फिल्म वो थी, एक और दिल्ली एन एस डी से थी एक लड़की कोई, उनको मैं नाम भूल रहा हूँ उनके, मैं था, और एक हमारे
जी।
अश्वेंद्र, अश्वेंद्र भैया जी।
अश्वेंद्र लोधी थे। तो ऐसे चार पांच आर्टिस्ट थे, लेकिन इन हम लोग की ट्यूनिंग अच्छी थी। ट्यूनिंग से मतलब कि इम्पल्स एक दूसरे से जब बात करते थे, सामान्य बात करने में मिलते थे इम्पल्स। कोई सीन की हम बात कर रहे हैं तो सीन पे ऐसा नहीं कि कुछ भी ऊपरी बात होती थी, वो रिलेशन जो कैरेक्टर को लेके एक दूसरे के को actor से हैं उन पे बातचीत हो, और वो बातचीत ना ऐसे नहीं कुछ भी बातचीत हो रही है। तो चूँकि Director भी इतने बड़े थे तो वो बात करते थे, तो टीम वर्क जो है आप बोल रही बहुत, मतलब सेट डिजाइन इतना अच्छा था, संगीत श्रीवास्तव ने इतना बढ़िया सेट डिजाइन किया था। मतलब वो सेट हम बता रहे हैं कि अब तक के नाटकों में जो सेट के नाम पे यदि बात कहें तो हम गिद्ध को बोलेंगे कि जिस तरह से उस पूरे पुराने आइटम को देखते हुए उसने जो सेट बनाया था, कहीं लगता ही नहीं था कि एक वो उजड़ी हुई हवेली टाइप की है जो एक बिखर पर, बिखरे हुए परिवार की कहानी खुद सेट बोल रहा है, जिसके सारी वैल्यूज जिस परिवार की खत्म हो गई हैं, रिलेशन खत्म हो गए हैं, माँ बाप जो है और बेटे और भाई बहन के जो संबंध है वो सब खत्म हो गए हैं।
जी।
तो इस तरह का वो सेट ही बोल देता था। फिर म्यूजिक, लाइट, सब कुछ, सब जितने भी है वो उसमें ये मतलब हेल्प करते, लेकिन actor को पहले मतलब अपने आप को प्रिपेयर होना पड़ेगा। ये लाइट म्यूजिक आपको सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल ना भी हो तो आपको आपको देख के भी लोगों को उतना ही मज़ा आनंद आना चाहिए। तो ये उस टीम वर्क का ही है, और टीम हम लोग की टीम बहुत अच्छी थी। और यदि टीम वर्क अच्छा है तो कोई भी प्ले बहुत अच्छा हो सकता है। मतलब अच्छा बुरा कुछ नहीं होता, लेकिन यदि हम अच्छे की तुलना में किसी को रखें तो विदाउट टीम वर्क कुछ हो नहीं सकता।
बिल्कुल। आ, एक सवाल है जो आ, आपके ही किसी स्टूडेंट ने भेजा कि ये तो हम सभी जानते हैं कि आपने जो भी काम किया है, चाहे वो पॉलिटिक्स हो <laughs> जब आप अपने कॉलेज लाइफ में रहे तब, या जब आप यूनिवर्सिटी में आपने डायरेक्शन या राइटिंग किया, तो मतलब जो भी किया वो बड़े पागलपन के साथ किया, जो भी काम किया आर्ट में, म्यूज़िक में।
हम्म हम्म हम्म
तो इन सब के चलते हुए अचीवमेंट्स तो आपके नो डाउट बहुत हैं, हम सब सभी जानते हैं आपने बहुत कुछ अचीव किया। ऐसा कुछ है जो आपको लगता है कि इन सब आ, के साथ साथ शायद चाहे वो प्रोफेशनली हो या पर्सनली आपने कुछ खोया हो, या कहना चाहिए किसी चीज़ की कमी हो, या इस तरह से?
हम्म। देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो आपने बोला पागलपन की तरह मेटली, बिल्कुल, तो ये बिल्कुल सही है कि कोई भी काम है वो बहुत तल्लीन होके करेंगे तो उसके रिजल्ट अलग होंगे। तो मुझे नहीं मालूम मैंने कैसे किया है, यदि आपको लगता मैंने बहुत हद दर्जे के ऊपर जाके काम किया तो हो सकता है, लेकिन मुझे मेरा अपना एक स्टाइल हो सकती है या अपना कुछ व्यक्तिगत मामला हो सकता है। आ, लेकिन ये मैं बिल्कुल गर्व के साथ कहता हूँ, कोई काम यदि आप हाथ में लो तो उसको वैसे ही करना चाहिए जैसे उस काम की आवश्यकता करने के लिए है। वो काम चलाऊ काम नहीं करना चाहिए आपको, ना होता है उसमें काम होता भी नहीं है। ठीक। दूसरा आपने कहा कि खोने की बात, तो खोने का क्या पा, मुझे नहीं मालूम मैंने कब पाया बहुत है मैंने, मतलब यदि आप, आप ये भी हमने कभी नहीं सोचा कि मैंने क्या पाया, लेकिन आपने क्वेश्चन किया तो मैं बोलूँगा पाया तो अब आप आज अपन इतनी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं बैठ के, theatre की, आर्ट की, ये सब पाना ही तो है।
जी।
और, और यदि कुछ खोने की बात है तो डेफिनेटली क्या खोया है नहीं बोल सकते, क्योंकि आपने क्या खोया आप कैसे बता सकते, क्योंकि आप तो जिस चीज़ को पाने में लगे हुए थे वो आपको मिल रहा है।
जी।
तो अब वो नहीं आप लगे होते तो आपको क्या मिलता, वो आपके हाथ से खिसक गया है, तो वो क्या खिसका हमें भी नहीं मालूम। लेकिन हमें ऐसी कोई गिला शिकवा कुछ भी अपने उसमें पूरे जीवन में नहीं रही कि मैंने कुछ खोया है, मैंने पाया पाया है। अब मैं आप इससे बड़े क्या बात हो सकती है कि मैं डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय में एक शिक्षक के रूप में काम कर रहा हूँ। इससे बड़ी गर्व की बात और इससे ज़्यादा क्या पाना हो सकता है। ये कि महान दानवीर की शिक्षण संस्था मंदिर में मुझे कुछ काम करने का अवसर मिल रहा है, इससे बड़ी कोई बात हो ही नहीं सकती। पाने को क्या है, आप कितनी भी लिस्ट बना लें, पाने का आपके अपने कुछ तरीके हो सकते हैं कि मुझे पैसा मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल, मुझे तो लगता है सब कुछ है और कोई कमी नहीं है। तो मैंने कुछ ऐसा नहीं लगता खोया है, मैंने पाया पाया है। और कुछ खोया हो तो मुझे नहीं मालूम क्या खोया है और मुझे क्या और पाना चाहिए था मुझे वो भी नहीं मालूम मैं, लेकिन जहाँ जिस मुकाम पर मैंने बहुत पाया।
ये बहुत ही सुंदर बात जो आपने कही है कि हम जब भी किसी चीज़ में आ, को मगन होकर करते हैं तो हमें महसूस ही नहीं होता है कि हम उस उस चीज़ को करने की प्रक्रिया में हमने कुछ खोया भी है। यही लगता है कि हम बस पाते ही जा रहे हैं, पाते ही जा रहे हैं और अब भी हम आ, किसी अच्छी चीज़ की तरफ ही बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल।
तो आ, ऐसे तो और लोग आएंगे, आपके और स्टूडेंट्स आएंगे या और कोई लोग जो आपको जानते होंगे उनके मन में सवाल आते रहेंगे और वो पूछते रहेंगे, पर आज के लिए इतने ही सवाल है और मुझे लगता है जितने भी लोग सुनना चाहते थे सर को, उनको अपने सवालों के जवाब मिल गए होंगे। और जो भी सर से मिलना चाहते हैं तो सर आपको डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के theatre डिपार्टमेंट में ही आपको मिलेंगे। आप जब भी चाहें सर से आकर मिल सकते हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं, अपने मन में जो भी सवाल जवाब हैं वो कर सकते हैं। तो सर आज के इस इंटरव्यू के लिए जो थोड़ा लंबा हुआ उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म हम्म।
और रात का समय है, बहुत लेट हो गए, लेकिन वही बात है कि जो काम आप करते हैं उसको पूरी तरह डेडिकेशन के साथ करते हैं, तो रात में हमने <laughs>
हाँ ठीक है। हाँ अब थे, theatre की तरह टाइम हुआ है, कुछ ज़्यादा नहीं हुआ है। theatre में जैसा रोज़ बारह एक दो बजते हैं तो वैसे ही है।
ज़्यादा नहीं हुआ, बजते हैं बिल्कुल।
और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा हमसे बातचीत करने के लिए। आ, मैं समझता हूँ, पता नहीं मुझे कैसा क्या आप लोग क्या सोच के मुझसे बातचीत की, लेकिन जो भी है आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much sir.